दोस्तों, जब भी हम किसी कारणवश बाहर जाते हैं, चाहे वो पढ़ाई के सिलसिले से जाना हो, नौकरी के सिलसिले से जाना हो या कोई और कारण हो, तो वहाँ हमें कुछ दिन के लिए रहना पड़ता है और हम उस समय बाहर का खाना खाते हैं, जिससे हमारे सेहत पे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। इसलिए ज़्यादातर लोग टिफ़िन का सर्विस लेना पसंद करते हैं, जहाँ से घर का खाना आता है और उससे आपका सेहत बरकरार रहता है। तो अगर दोस्तों आप भी टिफ़िन सर्विस का बिज़नेस करना चाहते हैं और उससे पैसा कमाना चाहते हैं तो आज की इस video में मैं पूरा रोड मैप बताने वाला हूँ। तो चलिए इस video को करते हैं शुरू और जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहला है दोस्तों, टिफ़िन सर्विस करने के लिए आपको मार्केट research करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। चाहे दोस्तों कोई भी बिजनेस हो, मार्केट research के बिना आपका बिजनेस नहीं टिक सकता है। कहीं आप ऐसा जगह पे अपना बिजनेस स्टार्ट कर देंगे जहाँ पे पहले से ही कंपटीशन ज़्यादा हो, आपके लिए कस्टमर अवेलेबल ना हो, तो आपका जो मार्केट है वो काफ़ी डाउन हो जाएगा और आप उस मार्केट में टिक नहीं पाएंगे। इसलिए आपको दोस्तों मार्केट research करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आपको एक ऐसा एरिया चुनना है जहाँ पे पीजी काफ़ी हो, हॉस्टल हो, स्टूडेंट रहते हैं या फिर कोई ऐसे लोग रहते हों जिनको खाने की ज़रूरत है। और साथ ही आपको ये देखना होगा कि आपके आसपास से रेस्टोरेंट कम हो, ढाबा कम हो, इस प्रकार का आपको एरिया चुनना हो। तो ये सारी चीज़ें मार्केट research के अंदर आपको कर लेनी है। दोस्तों टिफ़िन सर्विस का बिजनेस करने के लिए दूसरा पॉइंट है, आपको एक लोकेशन देखना होगा। लोकेशन का मतलब ये है कि आपको एक ऐसा दुकान सेटअप करना है, एक ऐसा रूम सेटअप करना है जहाँ पे आप अपना खाना बना पाएंगे। टिफ़िन सर्विस के बिजनेस के लिए ज़्यादातर लोग दोस्तों रेंट पे रूम लेते हैं, ये दुकान नहीं लेते हैं, क्योंकि अगर आप दुकान लेंगे तो फिर ढाबा का काम हो जाएगा। इसलिए आपको दोस्तों सबसे पहले एक ऐसा रूम लेकर सेटअप करना है जो आपको कम सस्ते में मिल जाए और कहीं भी हो। इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि वो रोड साइड हो या फिर कोई मेन रोड पे हो, आप कहीं भी ये रूम ले सकते हैं और वहाँ पे अपना लोकेशन सेटअप कर सकते हैं। तो ये भी बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए। अगला है दोस्तों टिफ़िन सर्विस बिजनेस के लिए रॉ मटेरियल। जैसे ही आप अपना बिजनेस को स्टार्ट करने जाते हैं तो आपको एक रॉ मटेरियल का लिस्ट होना चाहिए कि आपको क्या-क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट हो। इसके लिए आपको मैं आगे बताऊंगा मेनू कार्ड के बारे में, वहां पे आपको जानकारी समझ में आएगी। आपको सबसे पहले ये रॉ मटेरियल तय करना है कि आप क्या-क्या आइटम बनाने वाले हैं। जब आपका ये तय हो जाएगा कि आप क्या-क्या आइटम बनाने वाले हैं, आपको उसी हिसाब से रॉ मटेरियल तय करना है, फिर आप अपने बिजनेस को प्रोसीड कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों आपको रॉ मटेरियल की एक लिस्ट बनाकर उसे मार्केट से लाना होगा। रॉ मटेरियल जैसे आटा, चावल, तेल, मसाला, दाल, नमक, चीनी, प्याज, सब्जी, ये अलग-अलग प्रकार का रॉ मटेरियल आपके मेनू के हिसाब से होता है। अगला पॉइंट आता है दोस्तों टिफ़िन सर्विस बिजनेस के लिए सामग्री क्या-क्या लगेगा, यानी आपको रॉ मटेरियल तो हो गया, आपको क्या-क्या चीज़ें जरूरत होगी। तो आपको इसके लिए एक लिस्ट बनाना होगा। इसके लिए आपको हर प्रकार का बर्तन चाहिए, गैस, चूल्हा, जितना भी अलग-अलग प्रकार का कुकर, चम्मच, चाकू, प्लेट, जितने भी ये सारी चीज़ें आती है, इसको भी आपको एक लिस्ट पे तैयार करना है। आपको दिमाग में नहीं रखना है, आपको एक लिस्ट पे तैयार करना है जिससे कि आपको मार्केटिंग करने में यानी मार्केट से सामान लाने में आसानी होगी। अगला बात करते हैं जो टिफ़िन सर्विस के लिए सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है मेनू तैयार करना। आपको सातों दिन का एक टाइम टेबल बनाना होगा और क्या-क्या आप खाने देंगे, यानी संडे को क्या आइटम रहेगा, मंडे को क्या आइटम रहेगा, ये सारी चीज़ें आपको एक मेनू में बनाना होगा। इसी हिसाब से ऊपर जो मैंने बताया था रॉ मटेरियल, वो आपको सेटअप करना है। तो आपको मेनू तैयार करना है। आप किसी लोकल शॉप पे एक कंप्यूटर से या कहीं चाहे तो प्रिंट करवा सकते हैं या खुद से पेन पेपर से लिख के उसको प्रिंट कराकर आपको ये तैयार करना होगा। आपको बड़ा ध्यान से देखना होगा कि कौन कौन सी चीज़ आप दे रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो नॉनवेज नहीं खाते हैं, तो उनको ध्यान रखना होगा आपको अपने मेनू में कि कौन से दिन में क्या क्या नॉनवेज आप दे रहे हैं और कौन से दिन में आप क्या सब्जी दे रहे हैं। इस चीज़ को आपको काफ़ी ध्यान से रखना होगा। अगला चीज़ आता है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ टिफ़िन सर्विस का लिए आपको लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन। जितने भी फूड आइटम होता है उसके लिए आप एक ही लाइसेंस लेना होगा, एफ एस एस I का। ये दोस्तों लाइसेंस होता है फूड सेफ्टी का एक लाइसेंस होता है, ये आपको लेना होगा। अगर आप ये लाइसेंस बना लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा। इसके अलावा आपको और, और कोई ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि आपका जो बिजनेस है वो छोटे स्तर पे है। अब दोस्तों बात करते हैं टिफ़िन सर्विस के लिए आपको स्टाफ भी रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आप अकेले तो सब काम नहीं कर सकते हैं, या तो आप डिलीवरी कर सकते हैं या फिर आप कुकिंग कर सकते हैं। तो आपको एक या दो पर्सन को रखना होगा जो आपके साथ मदद करेंगे, या तो डिलीवरी करने में या फिर कुकिंग करने में, क्योंकि आपको ये खाना पैक करके अलग अलग जगह पे पहुंचाना होता है। तो इसलिए आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि आपको एक या दो स्टाफ ऐसे रखना होगा जो डिलीवर कर पाए या फिर वो कुक कर पाए। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा। अब आप दोस्तों बात करते हैं पैकेजिंग के बारे में। तो दोस्तों आपको ये बात ध्यान रखना होगा, अलग अलग लोग अलग अलग प्रकार का पैकेजिंग देते हैं। टिफ़िन सर्विस के बिजनेस में बहुत सारे लोग टिफ़िन ही देते हैं, बहुत सारे लोग प्लास्टिक में पैकिंग करते हैं। तो शुरू के दिनों में मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप पैकिंग जो करें वो प्लास्टिक के जो पेपर आता है उसमें कर ले। उसके बाद जैसे जैसे आपका बिजनेस ग्रो होता जाएगा आप उसके लिए टिफ़िन खरीद कर बहुत सारे टिफ़िन स्टार्ट कर सकते हैं। या फिर आपके पास बजट है तो आप शुरू में ही टिफ़िन खरीद ले बहुत सारे टिफ़िन, और उसके हिसाब से आप खाना डिलीवर करें, क्योंकि बहुत सारे जगह पर प्लास्टिक बैन है। तो आपको ये चीज़ें भी आपको ध्यान में देखनी होगी। अब बात करते हैं दोस्तों टिफ़िन सर्विस बिजनेस के लिए इन्वेस्टमेंट। दोस्तों आमतौर पे बात करें तो पचास हज़ार रुपये से आप एक टिफ़िन सर्विस का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। एक बार आपको पचास हज़ार लगाना होगा, इसमें आपको सारा रॉ मटेरियल आ जाएगा, सारा सामग्री आ जाएगा, साथ ही आपको जितने भी और भी रेंट वगैरह देना होता है एक बार आपको इतना देना होगा पे। उसके बाद जैसे जैसे आपके बिजनेस से प्रॉफिट होगा आप उसी पैसे को लगाकर बिजनेस में और फिर आप ग्रो कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में देनी होगी कि आपको एक बार पचास हज़ार रुपये तक इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। तो इस चीज़ को आप अपना बजट हिसाब से देख लें। हालांकि इससे कम में भी चल जाएगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ आपके घर पर मिल जाएगी, जैसे बर्तन मिल सकता है, गैस मिल सकता है। इस प्रकार का अगर चीज़ है तो आपका कम पैसा लगेगा और आप उसको स्टार्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसमें बिजनेस में कितना प्रॉफिट होगा। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि आप रोज़ का कितना टिफ़िन दे रहे हैं। यानी अगर आप दोपहर में बीस टिफ़िन और शाम को बीस टिफ़िन देख रहे हैं तो आपको रोज़ का चालीस टिफ़िन हुआ। और फिर आपको ये देखना होगा कि आप कितने रुपये दे रहे हैं, साठ रुपया, सत्तर रुपया, जितना रुपया आप दे रहे हैं टिफ़िन उस हिसाब से आप गुना कर लीजिएगा, आपको ये जो प्रॉफिट है वो निकल जाएगा। इसमें भी आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान में देनी होगी कि आप कितना दूर जा रहे हैं उसका चार्ज, या फिर कौन कौन से एरिया में डिलीवर कर रहे हैं। अलग अलग अगर ज़्यादा दूर जा रहे हैं तो वहाँ पे आप चार्ज ज़्यादा दे सकते हैं और नज़दीक में चार्ज कम ले सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी, उसी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना प्रॉफिट होने वाला है।
अब बात करते हैं लास्टिंग दोस्तों टिफ़िन बिजनेस का मार्केटिंग। तो दोस्तों आप जब भी रास्ता में जाते होंगे तो आपको पैम्पलेट दीवार पे दिखता होगा कि वहाँ पे आप टिफ़िन सर्विस लगवा ले, या फिर आप कई बार आजकल तो फेसबुक या Instagram पर आपको एड्स भी दिख जाता है। तो आपको क्या करना है, दो तरीका अपनाना है। सबसे पहले आपको पेम्पलेट बनवा कर और लोकल मार्केट में उसको प्रिंट करवा देना है। दूसरा चीज़ आपको दोस्तों अपने लोकल एरिया में फेसबुक एड्स के जरिए मार्केटिंग करना है। जब आप मार्केटिंग करते हैं, एड्स क्रिएट करते हैं फेसबुक या Instagram पे, तो वहाँ पे देता है आपका टारगेटिंग एरिया, तो वहाँ पे आपको लोकल एरिया अपना सेलेक्ट कर लेना है, उसके हिसाब से मार्केटिंग करना है ताकि अलग-अलग प्रकार के लोगों के पास आपका जो बिजनेस है उसके बारे में जाए और लोग वहाँ से आपके पास ऑर्डर कर पाएँ। तो इस प्रकार दोस्तों आप एक टिफ़िन सर्विस का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा रोड मैप बताने की कोशिश किया है। अगर आपको और भी कोई सवाल है तो comment में पूछ सकते हैं, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक करना।